सब कुछ है मैं सब्सक्राइब करते हैं कि प्रभु ने दिया आप लोग के फिश में आने के लिए वचन की सेवा को लेकर उचिस के लिए पितका मैं सच में कोटी-कोटी दनिवाद करती हूं आज का जो वचन है मैं न्याईयों की फुस्तक से देखते हैं कि परमिश्र किस त इसलिए यहावा ने उनको वासोर में विराजने वाले का नांक के राजा या बीन के अधीन कर दिया जिसका सेना पती सीसरा था जो अन्य जातियों के रोशित का निवासी था तब इस्राइलियों ने यहावा की दुआई दी क्योंकि सीसरा के पास लोहे के नो सो रद थे औ और इस्राइलियों पर 20 वर्ष तक बड़ा अंधेर करता रहा है यहाँ पर क्या लिखा यहाँ पर दब और बराक के चरितर से हम उसके करेक्टर से देखेंगे कि किस तरीके से करेक्टर उससर में जब काम किया वह आज के हमारे जिएन में भी क्या करता है वही चीज़े सेम काम करती है परमेशो हालातों को बदलता है जब जब इस राइजर ने परमेशो के अगेंस्ट काम किया तब तक उनको मुझ की खानी पड़ी ती यहाँ पर भी क्या लिखा कि जब एहुद मर गया वतलब जब तक परमेशो अपने नियाईयों को वहां पर नूब करता था उ उनके विरोध में काम करना शुरूर करते थे जब वह सब चीद भूल जाते थे कि कि सस्हृतiver लिए ने गों इंतर हो से निकाला यहahuanie से करते हैं कब आइसे चला जाता था उनको चोड़ेता था तो फिर वह पर वह पर इस्ट नहीं आ रही थी इस रास्ते को कि या करना फॉलो करना है वारे न्याहियू ने रास्ता दिखा था तो अभी उसी चीज को फॉलो करने नहीं वो जब तक को इनके उपर सीनिया रहता था जब तक ठीक चाहते थे जा सीनियालिटी हटी जा नियाई हटे वह फिर से वूस गड़वर के अंदर घुस जाते थे और यहां पर भी क्या लिखा इसलिए यहां वने उनको हासोर में विर कर जाते हैं पर्मेशर के अगेंस्ट काम करते हैं पहले बात थे कि पर्मेशर नहीं बनाया कि उनको अपने कंट्रोल में करके रखे जब वो डिसीशन लेते से पर्मेशर के अगेंस्ट जाने के लिए तब पर्मेशर क्या करता था कई पार कुछ चीजे जो होती हैं हमारे बले के लिए होती है जीवें बीचे दुख तकलिफ आती है वो पर मेश्रा वारे बले के लिए ही देता है यहाँ पर भी क्या करना है पर निको याभीन के राजा क्या दिन करना है जिसका सेरेपटी सीसरा था और जिसके पास 900 होने के रथ उनके उपर एसे राजाओं को नुग करदे था जो उनको परमेश्य करते थाhrina को नियोंk रैख करते थे कियो परमेश्य आइटते है कि उनके लोगों सताए और जिब वो सताओं में आएगे पिर से अपने पिताओं कि याद दोहाई देंगे और फिर से परमेशर उनको बचाएगा उस उमीत के साथ अब मेरी बेटी जो है अब मेरे इसराइली फिर से मुड़कर मेरे पास से नहीं जाएंगे क्योंकि पर्मेशर रोड़ता बनी हुई क्यों को पर्मेशर के रहं यहाँ को है कि जब पर्मेशन को चोड़ कोड़ां यह तो लिया झालन तक उसके ओपर क्या करते रहें अंधेर करता रहा उनके इसरेलियों के ऊपर बीस साल तक यानि कि कई पर होता कि इंसान अपने उपर जुनकर टॉर्चर होता है वो उसको उसको चयते-सका है और जब स्टेमिना बिल्कुल खता होता है ना तब जाकर इनसान परमेश्व की दोहाई देना शुरू करता है थोड़े-धोड़े सताओ में तो बहुत है कि ठीक है चल रहा है चल रहा है ऐसे तो मारे जीवन में चलता ही रहता है चार तो साल भी पहले गुलामी में रहे फिर सतर साल फिर अब यह गुलामी पर यह सारी चीज़ें वह उसमें स्टेबल होना शुरू कर देते लेकिन परमेश्व में देखता है कि जब इस्टेबिलिटी परमेश्व करता है और कठोर करता है और क्या करता है तो और टॉर्चर बढ़वाता जाता है ताकि क्या करे वह लोग परमेश्व को पुकारे और दूसरा जो और इंसान चल रहे है जो गमंड के आत्मा में जो दुष्टा के काम करते है उनको भी परमेश्व दंड देना चाहता है कि उनके लोगों के उपर उसने अंधेर किया तो उसको भी दंड वो दे सके तो यहां पर क्या हो रहा है कि जब उनसे बरदाश से बाहर होने लगा जब परमेश्व का लेवल बढ़ा दिया क्योंकि या क्या लिखा कि परमेश्व ब Mercedes दी क्धे खरे जो के अंधेन लहां कोई दूस्ता की शक्ति उसके पास नहीं आती है जब तक कि हम पर्मेश्व के अगेंस्ट समन करें या यूप के जीवन में हम देखते हैं कि परमेशन उसकी परिक्षा लेने के लिए शेतान को खुद है राओ कि तो जा तुछ हाथ लगा उसको लेगिन उसके प्राहन को छोड़कर तु कुछ भी कर ले मैं तुछ अनुमती देता हूँ परमेशन के बिना कोई भी शेतान कोई भी चीज़ से परमेशन के लोगों कुछ चूँ नहीं सकते हैं क्योंकि उसके सुरक्षा का गेरा उसके लोगों की चारो और लगा रहता है दो कारण से परमेशों allows करता है शेतानों को हमारे जिएवे में जी पार क vermेशों के लिए एक पर्ख लेने लिए लिए कि हम किस तरह से चल रहे हैं उन बात हो सीकिए हैं नहीं सीकिए या दूसरा अपने ख्रोध को बढ़काने के लिए कि जब अगेंस चले जाते हैं तो एक क्रोद के रूपे वह शेतान को मरे पास बेचता था कि हम उसके सताह में आए फिर से परमेशों को हम क्या करें पुकारने लगें यह चीजे जब उसे अगर देखना अगर सुना जाए तो यह लग रहा है कि आजंण करें श्यव्हा करता है सचर्दा लें सब्सक्राइब नहीं के लिए अधीनथा चलिके अगर परमेशों करता है तो उनको छूड़ाने लिए वह ऐसे काम मीug्हा करें दिम परमेशों करता है एक बांने चब्ड़रें आइसे काह यह होता है जब परमेश्य अपने लोगों को चुन लेता है परमेश्य अपने लोगों को बुलाता है लेकिन जब लोग परमेश्य एंगेंस जाना शुरू कर देते हैं। tools और obrigado चूड़ू। tu ngelf सीधीं उखीनी निकलता तो उघ्र नाओ तो वह बात है जब आप्यास से नहीं प्रकाश्पच्वत्र आप प्रूद प्रकाश्प की बातों कर्थीं को तेड़ा कर दो है मनवाना आता है क्वेश लोव мен कभी बच्चों में प्रावन कर् dedim लाते था कि यह लोग समझें संभी वर्मेशन को पोगारें लेकिन बहुत समय तक हो जाती हैती है न तब जाकर पराविट में पॉका 할ते हैं निए और जब पर्मेश का पुकारते हैं तो ऐसा नहीं कि पर्मेश, अब आप यह देखेगी, 20 साल तक वो उसके जीनता में रही, 20 साल तक पर्मेश उनके निगाएं लगाएं रखा था, उनकी निगाएं हटी नहीं पर्मेश की उनके उपर से, और जैसे इस्रेलियों ने द देर करता है यानि बहुत दुष्टा उनके उपर इस्राइलों के उपर उसने करी और जब आती हो गई वच्चन में भी लिखा है ना कि इनाइनियम में कि हमारी सामर से वढ़कर वो दुख हमी नहीं देता मरे बंदाश करने से बाहर वो कोई भी सताव हमारे जिएन में नहीं आई था मैं इसको पूरा तो नहीं पढ़ूँगी पूरा चिप्टर में इसमें से कुछ-कुछ आयत है आप लोगों को आगे समझाने के लिए मैं जब पढ़ने उसकी अगली आयत में लिखा है उसमें लब्ति-दोत की स्त्री दबोरा जो नबिया थी इस्राइलियों के न कि परमेशर ये मागले सब कुछ है तो परमेशर ये नभीया के पास वो गए उसकी दासी के पास वो गए फिर परमेशर ने उस अपनी दासी के तूट जो काम उससे करवाना था वह बात उसने करी वहाँ पर नभीया क्या क्या करते हैं दबोरा को परमेशर ने कहा कि तू बहर को बुला और भाराफ को क्या कर उसको बोल कि में क्या कैता है असी साथ को जल घो में इसे हम छुत कार को आपने आपको बिल्कुल नियत तक और दिया परमेश्व के आगे कि प्रभु तु ही है मेरे सब कुछ तो परमेश्व ने वहां पर एक उपाय किया बाराग को बुलाया दबोरा से कहकर कि बाराग को बोल कि वहां पर लड़ने के लिए जाए मैं इन सब को तुमारे इस्रैलि होगी लेकिन वहां पर तेरी कोई वावा ही नहीं होगी क्योंकि यह तो फिर स्थी के द्वारा ही जीता जाएगा तो वह परमेश्व उसको बोला बाराग को बोल नपताली और जब लून जाती में से दस हजार लोगों को ले और उन से युद करने के लिए तो जा और जैसे आगे नहीं निकला है दबोरावस को कहते है उठ और अब जा क्योंकि यह हुआ उनको तेरे अधीन कर चुका है तो लड़ने के लिए जा यहां पर उन्होंने क्या किया वहीं इस्राइली थे जो सीस्रा के अधीन थे सीस्रा उनके उपर अंधेर कर रहा था उनको दबा रहा था मारा होगा कूट रहा होगा ना जारी किस किस तरीकी की सताव आये थे उनके उपर जिसका उन्होंने परमेशर की दुहाई दी और जब परमेशर की दुहाई थी तो फिर उन्होंने क्या किया परमेशर की दासी के दुहारा जो परमेशर ने उनसे कहा उन बातों के उपर उने विश्वास किया जब परमेशनल ने कहा कि बाराग को बिलाओ दसदाद लोगों को लेकर जाएगा और क्या करेगा मैं उनको उसके अधि stubal खा़ दुआ उसी दूपह और वही इसराइली जिनके उपर सताव आ रहा था वही इसराइली जब परमेशनल की बात पर लड़ और जैसे उसके उस पार्ट के विश्वास किया वो भूल गया कि उसके पास 900 रथ है या क्या है या क्या नहीं है या मैं कहूं कि जब परमेश्व अपनी सामर्थ को डेलता है अपनी लोगों पर तो फिर आगे की विपत्यों ने विपत्यां दिखती नहीं है क्योंकि परमेश्व अपनी हिम्मत अपने अबल अपनी ताकत उन लोगों में भर देता है और फिर आगे के किसी भी सेनाओं को देखते नहीं है बस उनमें एक अजीब सी हिम्मत और ताकत आ रहती कि परमेश्व बारे साथ हम सब कुछ कर लेंगी वही इस्रैली जो दब रहे थे व सीसरा को तलवार से बाराक के सामने क्या कर दिया घबरा दिया मतलब वही सीसरा जो इनको घबरा रहा था जो इनके अपर 20 साल से अंधिर कर रहा था परमेश्व की दौहाई देने के बाद परमेश्व को पुकारने के बाद परमेश्व का साथ उनके साथ आने के बाद वही सीसरा बाराग की एक अकेले बाराग की तलवार से क्या कर गया वो घबरा गया वो घबरा गया उसके नो सो रत भी उसके काम नहीं आ पाए कोई उसका साथ नहीं दिया बाराग की तलवार ने उसको मार भगाया और आगे क्या आए तो में जवाब पढ़ेंगे तो भाग कर वो कर दिखा है कि उनीस व्यायद में तब सीसरा ने उसे कहां मुझे प्यास लगी है मुझे थोड़ा पानी पिला तब उसने दूद की कुपी खोल कर उसे दूद पिला है ओर he सिसरा के भैट के लिए निकल कर उससे कहने लगी है मेरे प्रवु मेरी पास और ना डर तर उसके ऊपर चंब दूद या रघ की तरवार से भागा तो यह इस तो पास जाकर मिला यायल ने उसको बोड़ा तू आजा मेरे पास डर्मत तू मेरे डेरे में आ तब उसके आपर कंबल डाला उसने पानी मांगा तो यायल ने क्या किया उसको दूद दिया वो ठका हुआ था उसके हिम्मद तूटी हुई थी क्योंकि लड़ाई में भाज रहा था और जैसे वो ब परो बारा का काते तो हुए ओलते इसको डून रहे हgy है वो म्राऊ है तो अब याद देख रहे हैं कि जो सीसरा 20 साल तक जिसको परमेशय ने मेरे बच्चे मुझे पुकारे जैसे ही इन्होंने दोहाई दी परमेशर की परमेशर ने यह नहीं कहा कि तुम मेरे अगेंस चल रहे थे या क्या है क्या नहीं मैं तुमारे तुमारे साथ क्यूं दू या कुछ भी ऐसा कुछ नहीं जैसे उन्होंने दोहाई दी परमेशर ने प्रियों जब हम लड़ने के लिए परमेशा को पुकारते हैं जब अपनी अपनी उन सिच्वेशन से बाहर आते हैं एक्जामपल के तोर पर यह तो चुरू बालाक और सीस्रा की कहानी के रूप में अगर मैं आज के हालात में बात करूं सिंपल तरीके में अगर मालो कोई करता है तो चुरू करते हैं तो फिर अच्वाद करने लगो को यह तो कि झीज़ को नहीं रहता है उसकी मा को बहुती है तब ऐसी पर शिती में आकर लोग कोई तो कोई तो हो जो इसको च्षुट कारा दिलाए, कोई तो ऑज इन पर सित्यों से बाहर निकाले, फिर फिर वो धूंडते हैं पर मेश्त को नियुक्त करता है कि शुत करंकि के से खेंगे कि क्यों कोई प्रवु करेंगे, आगि प्रभु को बिस में आ 최고 sto स्वात को तो चक्कर अगर पलट चाता है तो पर मेशर क्या करता है उनके उपर जैसे सीसरा इस्रैलियों के उपर सीसरा को कर दिया तो उसी तरह के से पर मेशर क्या करता है लाओ करता है दीमेंस को शेतानों को कि करो तुम छेड़ो ताकि जब तुम करोगे मेरा बच्चा वापिस मेरी यह दौहाई देगा क्योंकि वो मेरे स्वात को चप चुक है वो जानता है परमेश्यों को छोड़ और कोई नहीं है जो मुझे बच्छाएगा वो लौटकर मेरे पास आएगा कई परमेश्यों शेतानों को हम लोगों के भलाई के लिए इस्तमाल करते हैं लेकिन हम उन बातों को समझ नहीं पाते हम उस जगह पर कह रहे होते कि प्रभू इतना सब कुछ करने के बाउजुद भी हम ये सब कुछ हो रहा है लेकिन वो हमारी भलाई के लिए ही सारे कामों को करता है और जब हम decide कर लेते कि नहीं अब हमें तो कुछ करना है यहाँ पर बाराग ने परमेश्वर की दासी की बात को सुना विश्वास किया और लड़ा और वो लड़ा जब तक वो लड़ा नहीं तब तक कुछ बात बनी नहीं जब तक हम अपने against परस्तितियों के against लड़ कि बाते हैं यह और उनकी बातों को मानेंगे नहीं और श्रीदान से युद красив सक्षी नहीं लड़ाएं तक परस्तितियां हमारे पास सिज़ाएंगी नहीं प्रियों वह से लोग समझते हैं की बदो में बदं परातना है करेंगी तो सब कुछ हो हर चलता है करें परनीशों चायता है कि बच्चे क्या करें वह हैं संपर्सृतिषों से क्या चाहिं हो लड़िए दाकी वह जी हो पर मेटें कुछ है कोई भी क्यों ना हो मैं आपको तीन-चार दिन पहले की गभाई देती हूं रात कुछ है सारदस ग्यारा बज़े थे तो दोनों बेटे कहीं बाहर गई हुए थे जैसी अंदर आए तो कहते हैं कि जब बचे परमेश में वचरम कम पढ़ रहे होते हैं या कुछ भी है तो वो क्या करते हैं वो डीमन्स उनके साथ एंटर मार जाते हैं उनके पीचे पीचे चले आते हैं तो जब जैसे वो आये तो एकदम से घर में हबरतबरी का महौल हो गया वो उसके कुछ किसी चीज के उपर चला रहा है और मैं और इस देर कली से कि कुछ बच्चे बैठे जो हम लोग संगटि में बैठे थे और जैसे वह आया उनके बस एक दो शब्द के आवाण सुनाई दी मैं नीचुन को बोली मैं करूं को प्रात्ना करते हैं जैसे प्रात्ना करें विदिन सेकिंड मूबन करके अपने कमरे में व्हों बन करके अपने कमरे में क्योंकि जब ह हमें पता चल जाते हैं जैसे से हम परमेश्य की नसीकी में चाते हैं तो परमेश्य की हर एक बातों को हमें समझ में आता है शेतान के एक चाल हमें समझ में आ जाती है और हमें कैसे युद लड़ना है हमें पता चल जाते है अगर यह जब प्रभू में नहीं होते तो एक ऊपर चिला रहा दूसरे कवर में चला रहा हुआ इतर से मैं भी चला रही होतीई क्यों कर रहा हुं क्या कर रहा हुआ हो तो वह क्या होता वह एक महल क्रियेट हो जाता है लेकिन पर इशय क्या कहते है कई बढ तुम लड़ो जैसे उस डीमन को भगाया कि प्रभू जो भी इनके साथ चलकर आई है गंदिगे उनको इश्यू के नाम से बगाती हो और प्रभू आपके लगू का बाड़ा हम सब के चारों और इस बवन के चारों लगाती है तो उसी घड़ी सब कुछ शान्त हो गया उसी घड़ी विदिन सेकंड विने और भी नहीं कह bizi नियोंगी विदिन बस Всёग कि एज़र आमीन बॉला उधर काम हो गए है कि क्यां कि हम जब जब पर्मेश्यों दुहाइं कि फर्मेशुल का स disinfect को सुनता है और हालात बदल देता है । हम पर्मेश्य वह नहीं आये तह गर मैं अपनी बात कर एक एकती के साथ रिलेक्शन था जिसके साथ मैं सोच रही थी कि शादी हो जाएगी लेकिन वो परमेशर की इच्छा नहीं थी तो परमेशर ने उस चीज़ से मुझे आजाद किया प्रवुका मैं धन्यवाद करती हूं उन बातों के लिए क्योंकि अगर हो जाती शादी तो म प्रवेशर ने काम किया और प्रवुकी बातों के उपर जो मैंने विश्वास करना शुरू किया तो उस युद्ध को लड़ा तो आज प्रमेशर ने जेवंतों पर जेवंत करके क्या कर दिया उखड़ा कर दिया कि कई पर प्रवेशर कहते हैं कि तुम प्रातना करो और जब आतमे की लड़ते हुए जब एक मुका माते हैं तो सामने से भी पलट वार आ जाता है तो बहुत से लोग बैठ जाते कि नहीं नहीं ऐसा नहीं और एक्साम्पल जैसे मालो अगर आप किसी नशे की डीमन के लिए प्रात्ना करें किसी वेक्ति के अंदर नशे की दुष्टात्मा है या जैसे मैं आपको किती वर कवाई दी हूं हमारी मेड की जो वेटी आती है उसके पती उसका पती उसको बहुत टॉर्चर करता था में रहते हैं तो क्या होता है बहुत है जीत में पर्मेशर के लोगों की होती है अपनी जैवंते हो पर हुआ यह नहीं प्रमेशर ने सबस्ख़ा raf आपने लोगों को जेवंत दिला तो में पत्नी बड़े पटी मेरे तो पिर्कुल अगेस रहता था साद हो इदि ऑसक्राइब मेरे चिकन को इस अब दोड़े संदुन में परी आदा है रोऑ प्रमेश्व को हमें स्विय को बना जान रहे है तो परमेश्वiasm मोते स्वें हालातों को बदल देता है अगर आप विश्वास करेंगे परमेशर की बातों पर उसके गए नोसाथ चलेंगे चुब आप दोहाई देंगे अगर आप किसी परिशानी में है कोई किसी की नर्शी की दुष्टात्मा है कर्दा है, बीमारिया है कुछ भी है, केता है पुकारो परमेशर को, पुकारो और लड़ने के लिए तयार हो जाओ लड़ना तो पड़ेगा बीना लड़ने काम नहीं होगा बहुत से लोग सोचते हैं बस पास्टर लोग प्रात्ना कर दें तो बस सारा काम हो जाएगा पास्टर तो प्रात्ना करता है लेकिन पास्टर के प्रात्ना कब पूरी होती है जब आपका विश्वा सार्थ में होता है और आप उसमें सपोर्ट करते हैं कि हाँ, अगर कुछ काम करना है आपको जुरिस्टिक्शन दी जा रही हैं आप उसमें उस चीज़ों को फॉलो कर रहे हैं जब आप उसके केक औरिंग चलते हैं तब ही प्रात्ना है क्या होती है वो पूरी होती है यहाँ पर आपको समझाये जा रहा है कुछ आपको गर्मे करने जा रहे हैं कुछ तो कैसे पात बनेगी आपको बोला जा रहा है कि आप प्रात्ने के लिए उसके साथ लड़ने आए थे वो ना युद करने के लिए उसके साथ वो कहते हैं नहीं से करते तो कैसे बाराख जीत पाता कैसे पर्मिश्वाथ लोगों को लेकर जा क्योंकि सेना भी जादा है उसको मारेंगे तूस को मार तो पर्मिश्व की योजचने अद्बुत रहती है बसे नहीं उसके पर विश्वास करने की जरूरत क्यां यहां बाराक्र में नप्तारे जेब उन्हों ने परेशकी बातों पर उसे विश्वास किया तो छीट उनकी हो ग invasive झीत उनकी हो गई हालाग बदल देता है जो इस्राइली उनके अधीन ते अब वो इस्राइल्रयों के अधीन नहीं पुकारे बीस साल तक उनकी गुलामी में पड़े गए और अती हो गई जब परमेशर को पुकारा तो परमेशर ने उनकी सुन लिए सुन गे उनको आजाद कर दिया आजाद कर वाय कब जब उन लड़े जब परमेशो की बात को उनने माना उसकी आग्या कालिता में आए परमेशो के के नुसा जब बाराख लड़ने के लिए निकला ये सोचकर कि परमेशो मेरे साथ है जैसे वो लड़ने के लिए निकला तो लड़ने के लिए वो नहीं परमेशो का आत्मा उसके साथ है क्योंकि जब तक परमेशो का आत्मा हमारे जीवन में नहीं रहता हम कोई भी युद नहीं जीच सकते हमें हर जगा डर लगता है हमें हर एक बात में डर लगता है कि भूत आए लेकिन आप पर्वेश्य के लोगों से ड़ती है कि कई वो ना आजा बंदा ये बंदी फिर प्रातना करके बगा देगा हमें तो प्रीयों प्रप्व हालात बतलता है वंदी अपने जीवन की गवाई हूं तो प्रपू में आने से पहले मेरी हालात से बतल थे प्रेयों मरने की कागार पर खड़ी थी लेकिन परमेश्य आने के बाद मेरे हालात то बतल गए 떨어지ंए परब ने तकता पलट दिया मेरे जिन बिमारियों के इसे पिर बातों के पर्मेश्र परूह को पर्मेश्र का," he कोई भी हालात आपके जीवन में क्यों ना हो कैसे भी हालात क्यों ना हो आप एक बर पुकार कर देखें परमेश्य की बात पर विश्वास करें जैसा वो कहता है उन्हेंस आप करें तो सच में आपके भी हालात भी बदलेगा क्योंकि वो चाहता है हालात बदलना तभी तो वो बाते करता है तभी तो वो एक्जामपल देता है अप लोगों के बीच में कि देख मेरा बेटा मेरी बेटी मैंने उन लोगों के हालात बदलना चाहता हूँ तु पोकार तो से, तु मेरी और आतो से, मुझे परकतो से, देख मैं करता हूं कि नहीं करता हूं, बुद्र नहीं हार रहा हैं, कि आए मेरा बेटा, मेरी बेटी मेरे पास, और मैं उनको अजाद तरुआ एक बंदनों से, लेकिन करने के लिए हमें एक कतम बढ़ाना पड़े और में इश्वर की बात पर विश्वास वरते हैं, जैसे यहोशू यहर्द नदी जब पार कर रहा था, जब तक वो पानी दो भाग नहीं हुआ, जब तक यहोशू ने अपने पाउं पानी में नहीं रखे, जैसे पाउं उसने पानी में रखा, वो क्या होगा, यहर्द लड़ना तो होगा तो लड़ें अपनी अरिक परस्तित्यों से उसको बोलिंग में इश्यू के नाम से आता हूं और वारे उसके हख्याओं को चले ही वैसे जैसे प्रमिश्रों का आत्मा चाता है तो हालात बदल जाएंगे प्रभू इस वच्छन के द्वारा आपको बहुत आप चाता है अश्यू तो बदलने वाले परमेश्रों हैं मेरे पीता है कैसे इस्वाइली मेरे पीता सीष्रा से 20 साल मेरे पिता उसकी ताड़ना को सहते हैं लेगिन जब उन्होंने आपकी दुहाई दी मेरे पिता उसी सीष्रा को आपने बाराक की तलवार से मार बगाया के दुख़वचन को सुन रहे मिरे पिता अगर कोई अपने उन दुखों में अज पढ़ा और आपकी दुहाई देते हैं मेरे पिता तो मेरे पीता परमेशयों इसम explains video और 이야기를 सीते हैं by आवे लुड़ custody कारिक्तर के निज वूय सहर पर 9 क्या मैं जब होता नचाल है मेरे पीता तो ईं हालादे हों के पाओं के नीचे कर चुके हैं मैं आप कर दनिवात करती क्या हैよし Todd है तो सचमिश अध्र रिती से हम अपने आपको जयवंत होते हुए देखते हैं और हरे जन में आपके नाम में जयवंत हो कुक है मेरे पिता मैं आपका कोटी-कोटी धन्यवाद करती हुए सब्सक्राइब करें, आमें, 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 कुछे में सब्सक्राइब,